शूगर की समस्या जो आज कल भारत में सबसे जादा होने वाली समस्याओं में से एक है लगबग हर घर में कोई ना कोई इस समस्या को लेके परेशान है और सबसे खतरनाक बात इसमें ये है कि वो इसको इतना लाइटली लेते हैं इतना आम समझते हैं और इस समस्या को ऐसा अंदेखा करते हैं जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं क्योंकि उन्हें नहीं पता कि इस से होने वाली आगे जो समस्याएं हैं वो क्या होती है क्या आप जानते हैं शुगर के कारण आपका पैर काट जा सकता है आपकी देखने की शक्ति आपकी आँखों की रोशनी चली जाती है किड्निया तक खराब हो सकती है, पैरलेसिस की प्रॉबलम होना, प्रोस्टेट की प्रॉबलम होना बहुत आम ऐसी समझते हैं जो किसके कारण होती है शुगर के कारण लेकिन जिन लोगों को इस बात का ग्यान नहीं होता है, वो अक्सर देखा जाता है कि शुगर को बहुत लाइटली लेते हैं और जब उनके फ्रेंट्स या परिवार के सदस्या कुछ उनको खाने के लिए कहते हैं मीटा तो वो कहते हैं हाँ कोई दिकत नहीं है, इतना तो चलता है, लेकिन यहाँ पर आपको समझने की जरूरत है कि ये चलता नहीं है लेकिन हाँ, इस समस्या को रिवर्स किया जा सकता है, यानि आपके बड़े हुए शुगर लेवल को कंट्रोल किया जा सकता है लाइफ को नॉमल तरीके से जिया जा सकता है, सिर्फ कुछ चीजों में बदलाव करके कैसे कुछ चीजों में बदलाव करना है, क्यों ये डायबटीज हो रही है, किन लोगों को ये डायबटीज होती है और सबसे एहम बात ये कैसे पता लगा सकते हैं हम के हमें शुगर होने वाली है या नहीं कुछ इनी चीजों के उपर आज मैं बात करूँगा आपको समझाओंगा बहुत डिटेल में कि कैसे एक वेक्ति को पता लग जाता है कि उसको शुगर की समस्या बढ़ रही है जो आम तोर पर लोगों को पता नहीं चल पाता साथ ही कैसे वो अपने आपको शुगर से बचा सकते हैं और जिसको शुगर की समस्या हो गई है जिसको शुगर हो गई है डायबटीज हो गई है वो अपनी डायबटीज को कैसे कंट्रोल कर सकता है कैसे manage कर सकता है, कैसे reverse कर सकता है तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक चीज समझनी पड़ेगी कि जब भी हम कुछ खाते हैं तो हमारी body में एक hormone release होता है उस hormone का नाम क्या है? insulin और वो insulin कौन मनाता है? हमारी ही body का एक organ है जिसका नाम है pancreas लेकिन अब इस hormone का काम क्या है? मैं क्यों बता रहा हूँ आपको ये? क्योंकि sugar की समस्या इस hormone यानि insulin के कारण ही बनती है अब कैसे बनती है? जब आपका hormone जो insulin है उसका काम क्या होता है? जैसे ही आपने कुछ खाया आपकी body में वो खाना sugar में यानि glucose में बदल जाता है और वो glucose आपकी body में जो hormone बन रहा है जिसका नाम है insulin वो आपकी body के cells तक लेके जाता है उसे और क्या करता है? आपकी body की cells के अंदर उसको enter करवाता है जिससे हमें energy मिलती है बोलने की, खाने की, सोने की, बैठने की जो भी हम काम कर रहे हैं उससे सब में energy लगती है तो वो energy मिल कहां से रही है? जो हम खाना खा रहे हैं उससे बनने वाली sugar से लेकिन जब आपके cells धीट हो जाते हैं धीट होने का मतलब क्या है? जब आपके cells जो आपका insulin है उसको resist करना शुरू कर देते हैं लेकिन आपकी body में जब आपके cells उस insulin को response नहीं करते हैं तो उसको बोली जाती है resistance आपका insulin resistance होना जिसकी वज़े से आपके sugar level बढ़ जाते हैं बढ़ क्यों जाते हैं? क्योंकि जब वो sugar absorb नहीं हुई तो वो आपके blood में ही, खून में ही मिलके flow होती रहती है पूरी body में और इस चीज का generally लोगों को पता नहीं चलता कैसे पता चल सकता है? इसको बताता हूँ अब देखे, अब मालो मैंने खाना खाया खाना खाने के बाद अगर मुझे energy मिलती है मुझे उससे energetic feel होता है तो मतब सब system बिलकुल ठीक चल रहा है मेरा insulin भी सही work कर रहा है मेरे cells भी सही work कर रहे है लेकिन जब आप खाना खाते हैं और even कई लोग जैसे की कम खाना खाते हैं उसके बाद भी वो देख रहे हैं उनका शरीर का जो भार है जो weight है वो बढ़ रहा है वो मोटे हो रहे हैं उनके अंदर मोटापा आ रहा है तो ये निशानी है कि आगे चल कर 4 साल 5 साल या 6 साल में उन्हें sugar होने के 99% chance होते हैं क्यों क्योंकि ये जो आपको मोटापा आ रहा है ये आ क्यों हो रहा है क्योंकि आपकी बोडी में जो आपका insulin है वो proper work नहीं कर रहा क्योंकि insulin बन तो रहा है वो produce तो हो रहा है लेकिन cells sugar को absorb नहीं कर रहे उसकी बात नहीं सुन रहे तो वो आपकी body में fat create कर रहा है जिसके कारण आपको sugar की समस्या का सामना आगे चल कर करना पड़ सकता है तो ये निशानी है साथ ही आपको कुछ सिम्टम बताता हूँ जिससे आपको ये समझा जाएगा कि शुगर अब मुझे हो चुकी है या अभी भी मैं बचा हुआ हूँ अक्सर क्या होता है जिन लोगों को शुगर की समस्या शुरू हो चुकी होती है उनके बलड में शुगर लेवल बड़े रहते हैं उन्हें अधिकतर बहुत जादा प्यास लगनी शुरू हो जाती है बहुत जादा योरीन आना शुरू हो जाता है इवन अगर कहीं पर कट लग जाए कोई फुनसी फोड़ा हो जाए कोई चोट लग जाए तो वो चोट काफी दिनों तक देखते हैं कि ठीक नहीं हो रही है वो जखम भर नहीं रहा है इवन पैरों में हातों में चीटिया जैसा काटना सुनपन आना ये सभी क्या है शुगर की निशानिया है तो अगर आपको ये समस्या है तो अभी आपको सतर्क होना बहुत जरूरी है अब हो सकता है बहुत से लोग आप में से ऐसे होंगे जो कह रहे होंगे सर हम तो दवाई ले रहे हैं अगर आप दवाई ले रहे हैं क्योंकि यह मैं नहीं डॉक्टर पीटर आप यूट्यूब पे खुद जाईए और चेकीजे उन्होंने खुद बताया है कि एलोपेथिक मेडिसेन साइंस जो है वो आक्चुली आपके शुगर में आपको हेल्प नहीं कर रही है बलकि आपकी समस्या बढ़ा रही है क्यों बढ़ा रही है कैसे बढ़ा रही है इसको समझते है जब भी एक शुगर का पेशिंट डॉक्टर के पास जाता है तो वो डॉक्टर उसे क्या सजेस्ट करता है क्या देता है इंसुलिन देता है क्या insulin अमारी body में नहीं बन रहा है, फिर भी हमें insulin दिया जा रहा है, अब इससे क्या हो रहा है, यहाँ पर आपको समझना बहुत जरूरी है कि आपकी समस्या क्यों बढ़ रही है insulin लेने से, क्योंकि जब कोई insulin लेता है, तो वो ये देखता है कि उसके blood में sugar level कम हो गए, लेक जिसके कारण patient पूरी तरह insulin पर निरभर हो जाता है और बहुत सी खतरनाक बिमारियों का सामना करता है, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको अपना sugar का सही इलाज समझना है, खुद से चूज करना है, अगर आपको किसी भी तरीके का doubt है, तो आप हमारे यानि श्रियास के doctors के team से free of cost consult कर सकते हैं, आप अपना हर doubt, हर सवाल, हर परिशानी के बारे में जो sugar से जुड़ा हुआ है, जब आप जान सकते हैं, हमारी doctors के team को call करके अभी, तो यहां तक हमें अच्छे से समझ आ गया कि हमें क्या नहीं करना, हमें insulin नहीं लेना, क्योंकि insulin लेंगे तो क्या करेंगे, insulin पर निर्भर हो जाएंगे, और जिससे समस्या इस level तक बढ़ जाएगी, जिसको reverse करना शायद नमुम्किन हो जाता है, तो हमें अब ठीक क्या करन है, उसे ठीक करना है, अपने insulin को और अपने cells को, अब कैसे करना है, इसको समझते हैं, क्योंकि sugar एक lifestyle disorder है, यानि हमारे गलत खान पीन का नतीज़ा है, अब क्यों नतीज़ा है, लास इसको समझना बहुत important है, जिसने इसको समझ लिया, उसके घर में sugar की समस्या होना लगबग ना मुमकिन हो जाती है, अब असल में होता क्या है, हम भारत देश में रहते हैं और भारत में हम जो भी खाना खाते हैं, वो 90% से प्लस carbs खाते हैं, अब carbs खाने की वज़े से होता क्या है, ये आपको समझना पड़ेगा, जैसी मैंने आपको शुरुआत में होता है ता हम खा कर देना है, जिनको शुगर हो चुकी है, और जिनको अभी शुगर नहीं हुई है, वो 20-30% अपनी प्लेट में carbs को रखें, अब आपको खोगे सारी कैसे ना पहें, कैसे डिसाइड करें, पहले इसको समझो carbs है क्या, वो सारी चीजे जो मिठास अपने अंदर रखती हैं, व उसमें थोड़ा सा आपको प्रोटीन मिल जाता है, अगर आप उसमें घी डाल रहे हो, तो कितना डालते हो, शायद एक चमच है ना, तो उसमें आपको थोड़ा सा फैट मिला, लेकिन आपकी पूरी प्लेट में अगर देखा जाए, तो सबसे जादा मातरा में आप क्या ले रखना है, उन सारी चीजों को लेना है, जो लो काप्स है, अब लो काप्स क्या होती है, जितनी भी हरी सबजियां है, वो सारी लो काप्स होती है, आप उनको खाए, हाँ, यहाँ पर एक चीज जरूर है, कि यह थोड़ा सा टेस्टलेस होता है, इसलिए लोगों को लगता है आप यहां पर यह समझना पड़ेगा कि डाइट का क्या रोल है अब इसमें आप जो रोटी खा रहे हैं उसको 10% यानि एक या दो रोटी खाएं लेकिन बाकी अपनी पूरी प्लेट में आप डाल को बढ़ा लीजे उस दाल में आप गी डालिए जो फैट है जो प्रोटीन है ये आपको बहुत हेल्प करेगा nutrition देने में, energy देने में और इससे होगा क्या जब आप carbs कापन खाएंगे तो आपकी बॉडी में जो insulin है वो ठीक से work कर पाएगा आपके cells दुबारा उससे respond करेंगे क्यों respond करेंगे, पहले sugar इतना जादा था अब एक चीज़ खुच सोचिए, आपके घर में कमरा है कमरे में furniture already आपने रखा हुआ है, bed भी है, sofa भी है, table भी है अब आप एक और कुछ नया furniture अगर उसके लिए लेके आते हैं इसको आप कुछ ऐसे समझ सकते हैं, जैसे दिल्ली का ट्राफिक, already इतना है, ऊपर से हम चाते हैं, हम टाइम से पहुचें, नहीं possible न तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक systematic way बनाना पड़ेगा अपनी body में, जिसमें carbs का amount कम कर देंगे और आप अपनी body में, अपने sugar के level में drastic change देखेंगे तो अगर आपको किसी भी तरीके का doubt है, तो आप हमारे यानि श्रियास के doctors के team से free of cost consult कर सकते हैं अपना हर doubt, हर सवाल, हर परिशानी के बारे में जो sugar से जुड़ा हुआ है, जब आप जान सकते हैं, हमारी doctors के team को call करके अभी